यस हेलो कैसे हैं आप सभी लोग? होपफुली घर पर है, बढ़िया है और सुरक्षित हैं। So I am back again with full power guys, how are you all doing? कैसे हैं आप सभी लोग बालको? सो मैं अनुराग द्विवेदी आपकी सेवा में हाजिर हूँ गाइस, आपका business studies टीचर। और आज हम लोग क्या करने वाले हैं बालको, आपके विश्वास को बरकरार रखने के लिए हम लोग आज लेकर आ गए हैं directing. सर लास्ट लेक्चर है सर, सबसे बड़ा चैप्टर है मेरे भाई, सबसे बड़ा चैप्टर है आप लोगों का ये, ठीक है जी। तो बड़े ध्यान से सुनना समझना, फर्स्ट बुक का सबसे बड़ा चैप्टर सबसे बेहतरीन तरीके से करवाने वाला हूं, तसल्ली से हर एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि आप लोगों को कॉपी पेन लेके बैठना पड़ेगा, क्योंकि आज के कीवर्ड्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो भैया बने रहना, टिके रहना, कॉपी पेन लेके बैठना और बहुत मजे आएंगे गाइस, ठीक है जी। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Let's talk about directing guys. Directing हम लोग करने वाले हैं आज, ठीक है। चलो तो sir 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 क्या क्या टॉपिक्स कवर किए जाएंगे भैया? तो मीनिंग ऑफ directing, directing का मतलब करेंगे, एलिमेंट्स ऑफ directing, directing के एलिमेंट्स हम लोग कवर कर रहे होंगे, टोटल चार एलिमेंट्स होते हैं, वो अपन देखेंगे आज, ठीक है। सुपरविजन, उसकी इंपॉर्टेंस नहीं, इंपॉर्टेंस नहीं देखेंगे, बस सुपरविजन देखेंगे गाइस, ठीक है जी। ओके चलिए, उसके बाद मोटिवेशन, उसके फीचर्स, मास्लो थ्योरी, इंसेंटिव, उसके टाइप्स, फाइनेंशियल, नॉन फाइनेंशियल और लीडरशिप और उसके स्टाइल्स गाइस, ठीक है। ओके, कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के टाइप्स और फॉर्म्स, बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन और measures to overcome the barriers, बालको ये सारे टॉपिक रहने वाले हैं। तो देखा एक ही लेक्चर के अंदर बालको आप लोगों का बेहतरीन तरीके से खत्म करा दूंगा, आपका जो विश्वास है ये बना रहेगा गाइस, ठीक है जी। तो टिके रहना एंड तक। चलो शुरू करते हैं सर, बात करते हैं भैया directing की। तो what is the meaning of directing? तो यार देखो, directing समझने के लिए एक चीज समझो सबसे पहले आप लोग। हाँ जी बालको, directing समझने के लिए एक चीज समझिए सर। directing में से एक वर्ड निकलता है, directing में से एक वर्ड निकलता है डायरेक्टर। तो बालको डायरेक्टर कौन होता है सर? मूवी का डायरेक्टर सुना है हम लोगों ने तो, है ना, सुन लग रखा है ना आप लोगों ने सर एक वर्ड डायरेक्टर। तो डायरेक्टर कहां होता है भैया? मूवी के अंदर डायरेक्टर्स होते हैं। क्या करते हैं सर? एक्शन करते हैं सर, लाइट्स कैमरा एक्शन। तो एक्चुअल में एक्शन कहां लिए जाते हैं मेरे भाई? directing में लिए जाते हैं। प्लानिंग में हम लोगों ने प्लान्स बनाए थे, ऑर्गेनाइजिंग के अंदर रिसोर्सेज को अरेंज किया था, ठीक है जी। स्टाफिंग के अंदर लोगों को अरेंज किया था। मैनेजमेंट के पांच में से तीन फंक्शन परफॉर्म कर चुके हैं और अब तक काम शुरू नहीं हुआ है। तो एक्चुअल में गाइस काम शुरू कहां होता है? directing में शुरू होता है मेरे भाई। कहां पर होता है मेरे भाई? directing के अंदर शुरू होता है। So directing is a process of initiating action.
Process of initiating action. Sir actions को इनिशिएट करने के प्रोसेस को directing कहते हैं, एक्शंस को स्टार्ट करने के प्रोसेस को मेरे भाई directing कहते हैं। So directing is the process of initiating action, directing is the process of starting the action. Actions को स्टार्ट करने के प्रोसेस को मेरे भाई directing कहा जाता है। ठीक है जी, एक्शंस को स्टार्ट करने के प्रोसेस को मेरे भाई directing कहा जाता है। So directing is the process of initiating action, directing is the process of starting the action. Done, clear. चलिए जी, तो पहली बात तो हम यही लिखेंगे क्या, directing is the process of initiating initiating actions. ठीक है जी, तो एक्शंस को इनिशिएट करना, एक्शंस को स्टार्ट करने के प्रोसेस को मेरे भाई directing कहा जाता है। So directing is the process of starting the action, directing is the process of initiating the action मेरे भाई। डन, क्लियर। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं। आगे समझिए, सुनिए बड़े ध्यान से। सर directing क्या होता है? हाँ जी बालको, what is the meaning of directing? तो भैया जब भी directing वर्ड आता है ना तो मेरे माइंड में पता नहीं ये तीन वर्ड्स कहां से आ जाते हैं। सर पहला है गाइडिंग, दूसरा है इंस्ट्रक्टिंग और तीसरा है मेरे भाई इंस्पायरिंग। तो तीन वर्ड बालको हमेशा आज तक मेरे हमेशा आए हैं माइंड के अंदर, क्या? गाइडिंग, इंस्ट्रक्टिंग एंड इंस्पायरिंग। तो मेरे भाई directing क्या होता है sir? Directing is a process of guiding. भैया मूवी का डायरेक्टर क्या करेगा? पहले एक्टर को गाइड करेगा कि सीन क्या है, फिर उसे इंस्ट्रक्ट करेगा कि करना कैसे है, और फिर उसे इंस्पायर करेगा, कोई बात नहीं भाई, one more shot, one more shot, one more shot, आएगा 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 आएगा। तो क्या कर रहा है सर? वो इंस्पायर कर रहा है। तो directing, बेसिकली directing के अंदर मेनली तीन काम क्या करते हैं? पहले गाइड करेंगे, फिर इंस्ट्रक्ट करेंगे और फिर इंस्पायर करेंगे। पहले गाइड करेंगे, फिर इंस्ट्रक्ट करेंगे, फिर इंस्पायर करेंगे। ठीक है जी, तो directing is the process of guiding, instructing and inspiring people in the organization to achieve, to achieve organizational, to achieve organizational goals. ठीक है जी, तो organization is the process of, directing is the process of guiding, instructing and inspiring people in the organization to achieve organizational goals, guys. ठीक है जी, डन। एक और डेफिनेशन ले लूं फटाफट। हाँ जी बालको, एक और डेफिनेशन ले लेते हैं directing की। तो मेरे भाई directing क्या होता है सर? directing का मतलब जो एक्टर, जो डायरेक्टर जो करता है वही directing होता है। तो डायरेक्टर क्या करता है? डायरेक्टर पहले आपको बताएगा कि सीन क्या है और फिर बैठ के देखेगा कि आप अपना बेस्ट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। डायरेक्टर पहले आपको बताएगा कि सीन क्या है और फिर बैठ के देखेगा कि आप अपना बेस्ट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। इसको भी directing कहते हैं।
हाँ जी बालको, इसको भी directing कहते हैं। तो directing की तीसरी डेफिनेशन क्या बनी मेरे भाई? Directing is the process of, is the process of telling people, telling people what to do and seeing that, and seeing that they do it, and seeing that they do it to the best of their ability, best of their ability. तो directing is the process of telling people what to do. Sir directing वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या करते हैं सर? directing वो प्रक्रिया जिसके द्वारा हम ये करते हैं क्या कि सर लोगों को बताते हैं कि क्या करना है और फिर बैठ के देखते हैं कि वो अपना बेस्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। Telling people what to do and seeing that they do it to the best of their ability. हाँ जी बालको, directing का मतलब क्या होता है मेरे भाई? directing का मतलब होता है telling people what to do, लोगों को बताना कि क्या करना है और फिर बैठ के देखना कि वो अपना बेस्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। Telling people what to do and seeing that they do it to the best of their ability. हाँ जी बालको, तो directing is the process of telling people what to do and seeing that they do it to the best of their ability. Done हो गया क्या? हाँ जी बालको, डन हो गया क्या? जल्दी बताइए प्लीज, डन हो गया क्या? बहुत बढ़िया बालको, मजा आ गया। चलिए जी आगे बढ़ते हैं सर। तो ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं sir. Directing is concerned with instructing, guiding and inspiring people in the organisation to achieve organisational objectives. ठीक है जी, अब आते हैं जी एलिमेंट्स ऑफ directing पे। तो मेरे भाई directing के एलिमेंट्स, directing के एस्पेक्ट्स, directing के कंपोनेंट्स चार होते हैं sir. There are four elements of directing. Directing के बालको टोटल चार एलिमेंट्स होते हैं। हाँ जी बालको, मैंने क्या बोला? मैंने बोला directing के टोटल चार एलिमेंट्स होते हैं गाइस। कौन कौन से? तो मेरे भाई सबसे पहले आता है सुपरविजन, फिर आता है जी मोटिवेशन सर, फिर आता है लीडरशिप और लास्ट में आता है guys communication. So there are four elements of directing. तो directing क्या हुआ sir? Directing is equals to, everyone come on जल्दी से sir, directing is equals to supervision plus, directing is equals to supervision plus motivation plus leadership plus communication. Directing, directing is equals to supervision plus motivation plus leadership plus communication guys. ठीक है जी, तो directing का मतलब क्या होता है जी? Supervision plus motivation plus leadership plus communication is equals to directing. Done. हाँ जी, डन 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 डन, जोर से बोलो, क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है गाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, स्टार्ट करते हैं सुपरविजन से। सर एक काम करेंगे, एक बार सुपरविजन की स्पेलिंग को तोड़ के देखें क्या? इधर देखो भैया, सुपर प्लस विजन, मैंने स्पेलिंग को तोड़ दिया। सर सुपर का मतलब क्या होता है? नॉर्मल से ऊपर। भाई सुपरमैन नॉर्मल मैन से ऊपर वाला man, super natural power normal power से ऊपर वाली पावर। तो सुपर का मतलब क्या होता है? Over and above.
Over and above. Sir ji vision का मतलब क्या होता है? आर्ट ऑफ सीइंग। विजन मतलब नजरिया। हाँ जी सर, विजन का मतलब क्या होता है मेरे भाई? विजन का मतलब होता है नजरिया। एवरीवन, विजन का मतलब क्या होता है? Art of seeing. Art of seeing is known as vision. तो सुपर का मतलब हो गया मेरे भाई ओवर एंड अबव, विजन का मतलब हो गया आर्ट ऑफ सीइंग। तो काम को ऊपर ऊपर से देखने के प्रोसेस को, काम को ऊपर ऊपर से ऑब्जर्व करने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं जी सर? हम इसको बोलते हैं सुपरविजन। तो सुपरविजन मींस, मींस काम को ऊपर ऊपर से देखना। अच्छा जी, एक बात बताओ बालको, सुपरविजन कौन से लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे किया जाता है? हाँ जी, supervision is performed at which level of management? Sir supervision of workers is performed at the lower level of management. आपको याद होगा बालको, हम लोग ये भी बोलते हैं कि सुपरवाइजर्स जो होते हैं वो लोअर लेवल पे होते हैं, तो लोअर लेवल पे जो है सुपरविजन परफॉर्म किया जाता है। Mainly, mainly supervision is performed at the lower level. हाँ जी बालको, mainly supervision is performed at the lower level. Done. Mainly supervision is performed at the lower level of management guys. Done. Clear है? क्लियर है? चलिए सर, सर सुपरविजन देखो, सुपरविजन का मतलब क्या होता है? Supervision is the process of monitoring and guiding the subordinate. भैया पहले मैं आपको मॉनिटर करूंगा, मॉनिटर मतलब मैं आपके काम को देखूंगा। सुपरविजन में सबसे पहले भैया मैं आपके काम को देखूंगा, आपके काम को ऑब्जर्व करूंगा। उसके बाद क्या करूंगा जी? सुपरविजन में सबसे पहले हम काम को ऑब्जर्व करते हैं, तो सुपरविजन वाले को सबसे पहले काम को ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे जी? गाइड करेंगे। तो monitoring and guiding the subordinate. Supervision is the process of monitoring, काम को मॉनिटर करेंगे और फिर गाइड करेंगे। तो supervision is the process of monitoring and guiding the subordinate. क्या बोला मैंने sir? Monitoring and guiding the subordinate. ठीक है, तो मॉनिटर करना और गाइड करने के प्रोसेस को मेरे भाई सुपरविजन कहा जाता है। डन, क्लियर हो गया। जैसे भैया आपके एग्जाम चल रहे होते हैं तो आपकी क्लास में एक इन्विजिलेटर होता है, बिल्कुल होता है सर। तो जो वो इन्विजिलेटर कर रहा होता है उसी को सुपरविजन कहते हैं। हाँ जी, जो इन्विजिलेटर कर रहा है वही तो सुपरविजन है सर। इन्विजिलेटर क्या कर रहा है? आपको एग्जाम देते हुए देख रहा है कि आप कैसे एग्जाम दे रहे हो, कैसा एग्जाम दे रहे हो, चीटिंग तो नहीं कर रहे हो, कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही है, कोई दिक्कत हो तो आप उससे पूछ भी सकते हो। तो क्या है सर, जो काम को मॉनिटर करे और गाइड करे उसे सुपरविजन कहते हैं। मॉनिटर करे और गाइड करे उसे सुपरविजन कहते हैं गाइस। ठीक है, डन, क्लियर। हाँ जी बालको, क्लियर हो गया क्या? जल्दी बताइए प्लीज। एवरीवन क्लियर हो गया क्या? जल्दी बताइए प्लीज। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ?
ठीक है सर, डन। अब बात करते हैं भैया मोटिवेशन की। तो guys what is the meaning of motivation? Motivation क्या होता है गाइस? देखो मोटिवेशन समझने के लिए हमें इसके रिगार्डिंग कुछ और वर्ड्स समझने पड़ेंगे। जैसे कि मेरे भाई पहले मोटिव समझते हैं। मोटिव क्या होता है, मोटिव समझ जाएँगे तो फिर भैया मोटिवेटर समझेंगे एक बार। मोटिवेटर के बाद क्या समझेंगे मेरे भाई? मोटिवेशन समझेंगे। ठीक है, तो मोटिव, मोटिव are the बालको targets, motives are the target that are based on needs and wants. Sir motives भैया देखो आप भी यहाँ बैठे हो तो आप भी किसी मोटिव से बैठे हो, मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, ठीक है जी, बहुत बेहतरीन तरीके से एनर्जी लगा के पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा भी एक मोटिव है और आपका भी एक मोटिव है, हम दोनों का एक एक मोटिव है। तो आप भी यहाँ बैठे हो तो किसी मोटिव से बैठे हो, मैं भी यहाँ पढ़ा रहा हूँ तो किसी मोटिव से पढ़ा रहा हूँ। तो मोटिव क्या होता है sir? Motives are the targets that are based on needs and wants, जो, जो, जो सर हमारे नीड्स एंड वांट्स पर बेस्ड होते हैं, जो भी चीज बालको हमारे नीड्स एंड वांट्स पर बेस्ड होती हैं, तो उन टारगेट्स को बालको हम लोग क्या बोलते हैं जी? मोटिव बोलते हैं। ठीक है guys, what is the meaning of motivate motivation? Motives are the targets based on targets based on needs and wants. बहुत बढ़िया सर। मोटिवेटर क्या होता है? तो भैया मोटिवेटर कैन बी एनीथिंग। हाँ जी बालको, मोटिवेटर, मोटिवेटर तो भैया जो मोटी का वेट करे उसे मोटिवेटर कहते हैं, हैं? <laughs> नहीं सर, जो मोटी का वेट करे उसे मोटिवेटर नहीं कहते, जो मोटिव को सेटिस्फाई करे उसे मोटिवेटर कहते हैं गाइस। ठीक है जी, तो anything that satisfy the motive, anything that satisfy the motive of a person is known as a motivator. कोई भी चीज जो मोटिव को सेटिस्फाई करती है मेरे भाई उसे हम लोग क्या बोलते हैं जी? मोटिवेटर बोलते हैं। तो भैया मोटिवेशन वो प्रक्रिया हो गई जिसके थ्रू मोटिवेशन वो प्रोसेस हो गया जिसके थ्रू मोटिवेटर मोटिव को सेटिस्फाई करेगा। So motivation is the process through which the motivator will satisfy the motive. Sir motivation, everyone, motivation is the process through which the motivator will satisfy the motive. Sir motivation वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा मोटिवेटर मोटिव को सेटिस्फाई करता है। हाँ जी सर, मोटिवेशन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा मोटिवेटर मोटिव को सेटिस्फाई करता है। तो जिसके द्वारा बालको हम मोटिव को सेटिस्फाई करेंगे उसे मोटिवेटर कहते हैं। डन बालको, क्लियर हो गया क्या? जल्दी बताइए प्लीज। हाँ जी done everyone, is it clear, is it clear, is it clear? तो भैया जो भी चीज आपके मोटिव को सेटिस्फाई करेगी, जो भी चीज आपके मोटिव को सेटिस्फाई करेगी उसे मोटिवेटर कहेंगे। और वो प्रक्रिया जिस प्रक्रिया के थ्रू आप मोटिव को सेटिस्फाई करोगे, दैट प्रक्रिया is known as motivation. Sir एक और डेफिनेशन है stimulating. What is the meaning of stimulating guys? Stimulating is the word that is derived from the word stimuli. Stimuli का मतलब क्या होता है सर? Taking action.
किसी चीज के होने के बाद अगर आप कोई प्रतिक्रिया करते हो that is known as stimuli. और स्टिमुलेशन का मतलब क्या होता है? स्टिमुलेटिंग का मतलब क्या होता है कि जब मोटिवेशन मिलता है तो हम एक्शन लेते हैं। अगर मैं आपको बात को इसी क्लास के अंदर, इसी लेक्चर के अंदर अगर मैं आपको मोटिवेट कर दूं तो आप आज रात को पढ़ने बैठ जाओगे, भैया आज तो भाई पढ़ना है सर जी, नंबर लाने हैं सर, अच्छा पढ़ाई करनी है सर, कुछ करना है सर। तो क्या हो रहा है सर? सर बेसिकली हो क्या रहा है? तो मोटिवेशन वो प्रक्रिया है जिसके होने के बाद हम अपनी प्रतिक्रिया शुरू कर देते हैं। सर ये इन्फ्लुएंसिंग का बड़ा भाई है, स्टिमुलेटिंग इज अ बड़ा भाई ऑफ इन्फ्लुएंसिंग। सर इन्फ्लुएंसिंग में हम सिर्फ सोचते हैं, हम सिर्फ अंदर से यू नो कुछ ना कुछ हम इन्फ्लुएंस होते हैं, हमें अंदर कुछ फीलिंग हो रही होती है, लेकिन उस फीलिंग के बाद अगर आप एक्शन ले लो तो वो स्टिमुलेटिंग हो जाता है। ठीक है, तो motivation is the process of stimulating people, लोगों को स्टिमुलेट करना टू टेक एक्शन, ताकि वो लोग एक्शन ले सकें। गाइस मैंने बोला ना एक्शन लेना है, ठीक है, to accomplish some desired goals. तो motivation is the process of stimulating people, motivation is the process of stimulating people, motivation is the process of stimulating people, लोगों को स्टिमुलेट करना ताकि वो लोग जो हैं डिजायर्ड गोल्स को अचीव करने के लिए काम करने लगे। Is it done everyone? Is it done everyone? जल्दी बताइए please, is it done? Is it done? Is it done? चलिए जी ओके, आगे बढ़ते हैं फिर। सर बात कर लेते हैं लीडरशिप की। तो लीडरशिप क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया sir, leadership is the process of influencing. Sir लोगों को इन्फ्लुएंस करना, तो मेरे भाई इन्फ्लुएंस करने के प्रोसेस को लीडरशिप कहते हैं। मेरे भाई किसको बोलते हैं जी? लोगों को इन्फ्लुएंस करने के प्रोसेस को लीडरशिप कहा जाता है। ठीक है मेरे भाई, ओके डन। चलिए गाइस, ठीक है जी, done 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 done. तो भैया लोगों को इन्फ्लुएंस करना, सर लोगों को इन्फ्लुएंस क्यों करते हैं? तो यार ताकि आप मेरे अकॉर्डिंग काम कर सको या ग्रुप के गोल को अचीव करने के लिए काम कर सको। ठीक है, तो भैया मैं एक डायग्राम के थ्रू आपका लीडरशिप समझाने की कोशिश करता हूं, तो सुनना और समझना बड़े ध्यान से। लीडरशिप, सर मुझे नहीं पता what is the meaning of leadership, sir मुझे लीडरशिप का मतलब नहीं पता, लेकिन लीडरशिप में से एक वर्ड निकलता है लीडर, और बालक को लीडर हमेशा किसका होता है? तो भैया लीडर हमेशा जो है वो एक ग्रुप का होगा या फिर एक टीम का लीडर होता है, और उस ग्रुप और टीम में मेरे भाई मेंबर्स होते हैं और मेंबर्स या फिर फॉलोवर्स होते हैं, है ना? यस नो, जल्दी बताओ सर। हमेशा एक टीम के अंदर मेंबर्स होते हैं, team members, group members, followers. ठीक है, तो भैया लीडरशिप का मतलब मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे लीडर का मतलब पता है। बालको लीडर हमेशा एक ग्रुप का या टीम का होगा और उस ग्रुप और टीम में मेंबर्स और फॉलोवर्स होंगे। उन मेंबर्स और फॉलोवर्स को लीड करने के प्रोसेस को, उन मेंबर्स और फॉलोवर्स को इन्फ्लुएंस करने के प्रोसेस को मेरे भाई हम लोग क्या कहते हैं जी? लीडरशिप कहते हैं बालको। So leadership, leadership is the process of leading और इन्फ्लुएंसिंग द मेंबर्स और followers of the group by the leader. उल्टा कर लो बालको, डेफिनेशन तैयार। उल्टा करते ही बालको डेफिनेशन तैयार। तो leadership is the process, leadership क्या है मेरे भाई? वो प्रक्रिया है। Leadership is the process of leading और इन्फ्लुएंसिंग द मेंबर्स और फॉलोअर्स ऑफ द ग्रुप और टीम और बाय द लीडर गाइस। ठीक है, तो लीडर द्वारा ग्रुप और टीम और मेंबर्स को इन्फ्लुएंस करने के प्रोसेस को मेरे भाई लीडरशिप कहते हैं। आगे सुनिए और समझिए बड़े ध्यान से गाइस। सर इन्फ्लुएंस में करना क्या है? तो भैया इन्फ्लुएंस में स्ट्राइव विलिंगली करवाना है। इन्फ्लुएंस में मेरे भाई वर्क विलिंगली करवाना है, वर्क विलिंगली या फिर स्ट्राइव विलिंगली हमारा मेन मोटिव है। Sir what is the meaning of work willingly या what is the meaning of strive willingly? तो मेरे भाई वर्क विलिंगली और स्ट्राइव विलिंगली का मतलब होता है कि खुद से काम करो, मुझे बोलना ना पड़े खुद से करो, मुझे टोकना ना पड़े खुद से करो। तो भैया मैं आपको ऐसे इन्फ्लुएंस में आपको ऐसे लीड कर दूंगा, मैं आपको ऐसे इन्फ्लुएंस में आपको ऐसे लीड कर दूंगा कि मुझे आपको टोकना ना पड़े, आप खुद से काम करें, मुझे आपको बोलना ना पड़े, आप खुद से काम करें। तो लीडरशिप वो प्रक्रिया है बालको जिसके द्वारा जो है हम लोग लोगों को इस तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं कि वो खुद से अपना हंड्रेड परसेंट दें। डन बालको, क्लियर बालको? चलिए जी, ओके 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 ओके, चलिए गाइस, ठीक है जी, done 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 done. चलिए जी आगे बढ़ते हैं गाइस फिर। चलिए सर, तो सर लीडरशिप यहां पर खत्म होता है and let's talk about the communication. बालको कम्युनिकेशन की बात कर लेते हैं सर। तो कम्युनिकेशन जो बालको वर्ड है ना, communication is a word that is derived from a Latin word. Communication क्या है मेरे भाई? कम्युनिकेशन जो है एक लैटिन वर्ड से निकला हुआ वर्ड है। सर कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है मेरे भाई? Communication is the word that is derived from a Latin word and that Latin word is guys communis. वो लैटिन वर्ड क्या है जी? वो लैटिन वर्ड है मेरे भाई कम्युनिस, ठीक है जी। And what is the meaning of communication guys? तो कम्युनिकेशन का जो अल्टीमेट मीनिंग है वो हम कम्युनिस्ट से निकालेंगे। कम्युनिस्ट का मतलब क्या होता है जी? सर कम्युनिस्ट का मतलब होता है कॉमन। कम्युनिस्ट का मतलब होता है मेरे भाई कॉमन। तो कम्युनिकेशन का मतलब क्या हुआ sir? Ultimately communication is the process of creating common understanding. Sir आपके और मेरे बीच में कॉमन अंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो जाए तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के प्रोसेस को मेरे भाई कम्युनिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं जी? कम्युनिकेशन कहते हैं। So communication is the process of creating common understanding. Sir जो आप कह रहे हो वो मैं समझ रहा हूं और जो मैं कह रहा हूं वो आप समझ रहे हो, तो हमारे बीच में कम्युनिकेशन हो रहा है गाइस, ठीक है जी, ओके। सर एक और डेफिनेशन है कम्युनिकेशन की, क्या? Communication is the process of sharing of ideas, thoughts, feelings, facts, emotion, information, views, opinion by the sender with the receiver to create common understanding.
सर कॉमन अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के प्रोसेस को ही कम्युनिकेशन कहते हैं गाइस, ठीक है, डन है क्या? Done everyone. So communication, communication is a process of exchange of ideas, thoughts, feelings, facts, emotion, views, opinion, information by the sender with the receiver to create common understanding. तो मेन वर्ड ध्यान रखना गाइस, मेन वर्ड क्या है सर? कॉमन अंडरस्टैंडिंग, ठीक है जी, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बालको, तो यहां पर बालको हमारे सारे मतलब सारे जो है शॉर्ट में मीनिंग खत्म हो गए। अब बात करेंगे डिटेल की। तो भैया supervision means monitoring and guiding the subordinates, monitor करना और गाइड करना सबऑर्डिनेट को ताकि आप वो काम करो जो मुझे चाहिए। सर मैं सुपरविजन क्यों कर रहा हूं? सर मैं सुपरविजन इसीलिए कर रहा हूं कि अगर मैं आपके काम पर नजर रखूंगा तो आप वो करोगे जो डिसाइडेड है, आप वो करोगे जो पहले से प्लान्ड है, ठीक है जी, डन है गाइस। चलिए मोटिवेशन की बात करते हुए सुपरविजन बाल को डिटेल में नहीं है, सिर्फ मीनिंग उसका कोर्स में है। बहुत सारे बच्चे ये भी बोल रहे होंगे सर कि सुपरविजन तो कोर्स में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, एलिमेंट्स तो कोर्स में है ना, एलिमेंट्स है ना, तो एलिमेंट में सुपरविजन को उड़ा थोड़ी देंगे, ठीक है गाइस, डन। चलिए तो डिटेलिंग नहीं करनी लेकिन मीनिंग पता होना चाहिए। चलो मोटिवेशन गाइस, मोटिवेशन हम ऑलरेडी जान चुके हैं guys. Motivation is the process of stimulating people, लोगों को स्टिमुलेट करना ताकि वो हमारे गोल को अचीव करने के लिए काम करें, अपने गोल को अचीव करने के लिए काम करें। ये तीनों वर्ड बाल को हम डिस्कस कर चुके हैं, मोटिव, मोटिवेटर एंड मोटिवेशन, ठीक है जी, डन। चलिए सर बात करते हैं मेरे भाई फीचर्स ऑफ मोटिवेशन की। Everyone what are the features of motivation, ठीक है जी, तो मोटिवेशन की फीचर्स की जिक्र करते हैं मेरे भाई। तो भैया मोटिवेशन क्या होता है? Everyone what is the meaning of motivation? तो जो मीनिंग है मेरे भाई वही हमारा जो है उसी को तोड़ तोड़ के हम लोग फीचर्स निकालते हैं। तो motivation is the process of stimulating people to achieve organisational goals, to achieve individual goals, ठीक है जी। चलिए अब मोटिवेशन क्या है जी? मोटिवेशन एक साइकोलॉजिकल फिनोमिना है। Sir what is the meaning of psychological phenomena? तो मोटिवेशन बालको एक मनोवैज्ञानिक फिनोमिना है। मोटिवेशन एक ऐसी प्रक्रिया है बालको जो you know, motivation is an is a feeling that comes from inside. Motivation is an internal feeling, ठीक है जी, okay. You can not force someone to be motivated. आप किसी को फोर्स जबरदस्ती नहीं कर सकते कि ओए मोटिवेट हो जा, अबे हो रहा है कि नहीं हो रहा। You can not force someone to be motivated, you can not force someone to be motivated. आप किसी को फोर्सफुली मोटिवेट नहीं कर सकते। Motivation is an internal feeling. Sir ji motivation तो एक आंतरिक फीलिंग है जो अंदर से निकल के आती है। So motivation is a psychological phenomena. अगला क्या है जी? Goal directed behaviour. भैया मोटिवेशन मेनली क्यों किया जाता है? ताकि आप लोग आपके गोल्स को अचीव करने पर लग जाओ।
सर मोटिवेशन क्यों किया जाता है मेरे भाई? मोटिवेशन हमेशा इसलिए किया जाता है ताकि आप लोग आपके गोल्स को अचीव करने पे लग जाएं, ठीक है जी। So motivation is a goal directed behaviour, जिसका मेन फोकस क्या है जी कि आप लोग अपने गोल्स को अचीव करने के लिए 100% देने लग जाएं, ठीक है। So motivation is a goal directed behaviour. Next one, motivation can be either positive और नेगेटिव। सर मोटिवेशन जो है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होता है मेरे भाई, ठीक है जी। ओके, पॉजिटिव मतलब, हाँ जी बालू, पॉजिटिव मतलब, पॉजिटिव का मतलब होता है मेरे भाई, <clears throat> पॉजिटिव का मतलब होता है कि भाई मोटिवेशन जो है, जैसे प्रमोशन कर दिया तो किसी को ताली बजाकर मोटिवेट कर सकते हैं, किसी को चाटा मार के मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है जी। किसी की प्रमोशन करके भी मोटिवेट कर सकते हैं, किसी की डिमोशन करके भी मोटिवेट कर सकते हैं। तो motivation can be either positive और नेगेटिव। मोटिवेशन जो है बाल को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होता है। डन। तो मोटिवेशन जो है बाल को पॉजिटिव और <laughs> हाँ जी बात तो मोटिवेशन जो है पॉजिटिव और नेगेटिव दो, दोनों होता है गाइस। मोटिवेशन पॉजिटिव भी होता है, जैसे promotion is a positive motivation, demotion is a negative motivation. Next पे आते हैं भाई कॉम्प्लेक्स प्रोसेस मोटिवेशन क्या है जी? एक बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स, बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट प्रोसेस होता है मेरे भाई। क्यों होता है जल्दी बताओ sir. Why motivation is a complex process? Because देखो कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या है? Difficult to understand, difficult to perform. Controlling एक बहुत ही डिफिकल्ट, सॉरी मोटिवेशन एक बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस है मेरे भाई। क्यों? क्योंकि देखो यार एक कंपनी के अंदर लाखों लोग काम करते हैं। <clears throat> हाँ जी, <clears throat> एक कंपनी के अंदर बाल को हजारों लोग काम करते हैं, लाखों लोग काम करते हैं, सबकी नीड्स एंड वांट्स अलग अलग होती हैं, सबका फैमिली बैकग्राउंड अलग अलग होता है, सबके मोटिव अलग अलग होते हैं। तो क्या मैं एक ही चाबी का इस्तेमाल करके सारे ताले खोल सकता हूं क्या? क्या मैं एक ही मोटिवेटर का इस्तेमाल करके सबको मोटिवेट कर सकता हूं क्या? नहीं सर, एक ही तरीके से एक ही टेक्निक का इस्तेमाल करके हम सबको मोटिवेट नहीं कर सकते। So that is why motivation is a complex process. Motivation क्या है मेरे भाई? एक मोटिवेशन एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, मोटिवेशन एक डिफिकल्ट प्रोसेस होता है मेरे भाई, ठीक है जी। डन है क्या? So motivation is a complex process. Next पे आते हैं sir, motivation is a continuous process. हाँ जी बालको, मोटिवेशन क्या है जी? मोटिवेशन एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, मतलब जी सर लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। हमें एक बार मोटिवेट नहीं करना, हमें बार बार मोटिवेट करना पड़ता है। एवरीवन, हमें एक बार मोटिवेट नहीं करना, हमें एम्प्लॉइज को बार बार मोटिवेट करना पड़ता है, क्योंकि वो बार बार डिससेटिस्फाई हो जाते हैं, बार बार डिमोटिवेटेड फील करते हैं, ठीक है जी। साइकोलॉजिकल फिनोमिना बाल को गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, तो मेन फोकस क्या है जी? गोल डायरेक्टेड बिहेवियर होता है, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होता है सर, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है और कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होता है, ठीक है जी। चलिए अब बात करते हैं मेरे भाई मोटिवेशन प्रोसेस की।
हाँ जी बालको, बात करते हैं किसकी सर? एक मोटिवेशन प्रोसेस की बात करते हैं सर। सुनना बड़े ध्यान से गाइस, ठीक है जी। मोटिवेशन प्रोसेस को बड़े ध्यान से सुनना। अब जैसे मान लीजिए कि यहां पर जो है रोहित बैठा हुआ है, एक स्टूडेंट है जिसका नाम है रोहित, ठीक है जी। अब उस रोहित की एक अनसेटिस्फाइड नीड थी कि उसकी दोस्ती नहीं है, ठीक है। उसकी एक अनसेटिस्फाइड नीड थी क्या कि उसकी कोई दोस्ती नहीं है, ठीक है। तो वो एक अनसेटिस्फाइड नीड की वजह से क्या होती है सर? अनसेटिस्फाइड नीड की वजह से हमेशा हमें टेंशन क्रिएट होती है। उसको टेंशन हो गई कि यार सबके पास दोस्ती है, मेरे पास नहीं है। उसके बाद क्या हो गया, ड्राइव्स आ गई भैया। ड्राइव्स मतलब जैसे पेट में चूहे दौड़ते हैं, भूख ज्यादा लगती है, तो यहां पर ही बाल को उसको हो गया कि नहीं भैया जी अब मुझे ना दोस्ती चाहिए। जैसे ही उसको वही दो जो ड्राइव शुरू हो गई, उसने क्या किया, सर्चिंग बिहेवियर चालू कर दिया, सर्च करना चालू कर दिया, ढूंढने चालू कर दिया कि भैया कोई तो मिल जाए, कहीं तो मिल जाए, ठीक है जी। रिक्वेस्ट भेजनी चालू कर दी, ओके। उसके बाद एक रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो गई, सेटिस्फाइड नीड, और टेंशन खत्म हो गई, रिडक्शन ऑफ टेंशन गाइस। तो ये बाल को हमारा मोटिवेशन प्रोसेस होता है। ये क्या होता है जी, हमारा मोटिवेशन प्रोसेस होता है, ठीक है जी, ओके। तो हमेशा क्या होगा मेरे भाई, एक अनसेटिस्फाइड नीड होगी। जैसे मान लो आपने खाना नहीं खाया, अनसेटिस्फाइड नीड, उसके बाद थोड़ी देर बाद आपकी अनसेटिस्फाइड नीड जो एक टेंशन क्रिएट करेगी कि यार मैंने तो खाना ही नहीं खाया यार, है? आज बताओ कमाल की बात है भाई, कमाल की बात है भैया, आज जो है मैंने सुबह से लेकर अब तक खाना ही नहीं खाया। उस टेंशन की वजह से क्या होगा सर, उस टेंशन की वजह से ड्राइव्स, ड्राइव्स मतलब पेट में चूहे दौड़ेंगे, अब प्यास लगती है तो गला सूखता है। और टपोरी लैंग्वेज में, टपोरी लैंग्वेज में, टपोरी लैंग्वेज बोलते हैं बल्कि चुल, चुल उठेगी भाई, चुल कि भैया चाहिए यार, तो अब तो खाना चाहिए भाई, है ना, ओके। उसके बाद क्या होगा जी, उससे हम लोग फिर ड्राइव्स के बाद सर्चिंग बिहेवियर चालू हो जाता है, पेट में चूहे दौड़ने लगते हैं तो सर्चिंग बिहेवियर चालू हो जाता है। उसके बाद नीड सेटिस्फाई हो ही जाएगी, ठीक है जी। नीड सेटिस्फाई हो जाएगी तो क्या हो जाएगा मेरे भाई, reduction of tension. Need satisfy हो जाएगी तो क्या हो जाएगा मेरे भाई, रिडक्शन ऑफ टेंशन, टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी। Done, done, reduction of tension done है क्या? डन एवरीवन, जल्दी बताइए please. Done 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 done. चलिए जी, अब आते हैं जी मास्लो थ्योरी पे। देखो यार मास्लो थ्योरी किसने दिया? Maslow theory is given by the Abraham Harold Maslow. Sir ji Maslow theory क्या थी जी, कैसी थ्योरी? जिसने पूरा एक बेस तैयार किया भैया मोटिवेशन कंसेप्ट को समझने का, ठीक है जी। It is a basis for understanding the motivation, it act as a base for understanding the motivation. अगर आप एक मोटिवेशन को समझना चाहते हो तो बिना मास्लो थ्योरी समझे आप मोटिवेशन को समझ नहीं सकते हो, ठीक है जी, ओके। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक थ्योरी हमारे सामने आ चुकी है, क्या? Maslow's need of hierarchy theory of motivation. Sir ये थ्योरी किसने दी? This theory is given by the Abraham Harold Maslow. This theory is given by the Abraham Harold Maslow, an eminent psychologist of America. America के एक बहुत ही सुप्रसिद्ध, बहुत ही प्रख्यात साइकोलॉजिस्ट थे मेरे भाई अमेरिका के। कौन? अब्राहम हारोल्ड मास्लो। इन्होंने क्या बोला? इन्होंने बोला कि भैया थोड़ी देर पहले आप बोल रहे थे कि मोटिवेशन एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, हर एक इंसान की नीड्स एंड वांट्स अलग होती है, हर एक इंसान का बिहेवियर अलग होता है, हर एक इंसान के फैमिली बैकग्राउंड अलग अलग होता है, नीड्स अलग अलग होती है, वांट्स अलग अलग होती हैं। लेकिन उन्होंने बोला कि भैया जो पांच नीड बता रहा हूं ना, पांच नीड, ये पांच नीड हर एक इंसान के अंदर है, चाहे वो भैया ठीक है जी कोई भी हो, कोई भी हो, चाहे वो रिच हो या पुअर हो, ठीक है जी, कोई भी हो बालको, ये पांच नीड हर एक इंसान के अंदर होंगी। मतलब सर हर एक इंसान का मतलब क्या वो आपके अंदर भी है? यस सर आपके अंदर भी है। मेरे अंदर भी है? यस सर मेरे अंदर भी है। ये पांच नीड हर एक इंसान के अंदर है। इसीलिए बालको ये थ्योरी इतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्होंने पूरे वर्ल्ड के मोटिवेशन कंसेप्ट को समझने के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया। ठीक है जी, डन एवरीवन। चलिए अब ये थ्योरी समझने से पहले बालको हमें कुछ अजम्पशन समझनी पड़ेंगी। ये थ्योरी समझने से पहले गाइस हमें जो है कुछ अजम्पशन समझनी है। ठीक है जी सर, क्या है जी? People's behaviour is based on their needs. भैया लोगों का जो बिहेवियर है वो उनके नीड पे डिपेंड करता है। अगर कोई प्यासा है तो वो प्यासे की तरह बिहेव करेगा, और अगर कोई नींद में है तो वो है वो नींद की तरह बिहेव करेगा, है ना गाइस? ठीक है जी, तो लोगों का बिहेवियर उनके नीड पे डिपेंड करना चाहिए, ये पहली अजम्पशन है। दूसरी assumption, needs are hierarchical in order. हाँ जी, needs are hierarchical in order मतलब क्या है जी? पहले छोटी नीड, फिर उससे बड़ी नीड, फिर उससे बड़ी नीड, फिर उससे बड़ी नीड और फिर उससे बड़ी नीड। तो क्या बोला भैया मैंने? Needs are hierarchical in order. Needs जो है बालको वो क्या है जी? थोड़े हायरार्किकल इन ऑर्डर हैं। उसके बाद satisfied need can no longer motivate a person. मेरे भाई अब एक नीड जो सेटिस्फाई हो चुकी है वो दोबारा से आपको मोटिवेट नहीं करेगी। अगर आपको बहुत सारा पैसा है और अनलिमिटेड पैसा है तो पैसा आपको दोबारा से मोटिवेट नहीं करेगा। ठीक है जी, अगर आपके पास गाड़ी है तो मैं गाड़ी देख के आपको दोबारा से मोटिवेट नहीं कर सकता। तो सेटिस्फाइड ये अजम्पशन है हमारी। रियलिटी में क्या होता है मैं वो नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं ये हमें अजम्पशन माननी है। क्या? A satisfied need can no longer motivate a person. A satisfied need can no longer motivate a person. ठीक है जी, लास्ट अजम्पशन क्या है जी? A person can move to the upper level need when his lower need is satisfied. तो भैया जब टू बी एच के होगा ना तभी आप थ्री बी एच के और फोर बी एच के पे जाओगे, ये अजम्पशन है हमारी। तो when you will move to the upper level need when your lower need is satisfied, when you will move to the upper level need when your lower need is satisfied guys, totally. ठीक है, आप अपर लेवल नीड पे कब जाएंगे? जब आपकी बाल को लोअर नीड सेटिस्फाई हो चुकी होगी तभी जाओगे आप। ठीक है, डन।
Done everyone. चलिए जी, तो भैया पहला क्या है जी, बेसिक फिजियोलॉजिकल नीड। सर एक बार ना इसको डायग्राम के थ्रू समझते हैं और एक ही डायग्राम के अंदर वाल को मैं पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलो चलिए सर, तो मैंने क्या बोला भैया, पांच नीड जो है हर एक इंसान के अंदर होती है, ठीक है जी। ओके, सबसे पहले बात करते हैं जी पहली नीड की। So the first need is basic needs. Basic needs, इसे बाल को सर्वाइवल नीड भी कहते हैं, सर्वाइवल नीड्स। इसको बाल को यू नो हम लोग और क्या बोलते हैं जी, basic need, survival need, necessity need, ठीक है जी। तो basic need, survival need, necessity need, ठीक है, और basic need, survival need, necessity, physiological need etcetera. तो भैया हर एक इंसान के अंदर, चाहे वो आप हैं, चाहे मैं हूं, चाहे गरीब है, चाहे अमीर है, हर कोई भैया, हर एक इंसान की कुछ बेसिक नीड्स होती हैं, सर्वाइवल नीड्स होती हैं, नेसेसिटी नीड्स होती हैं, फिजियोलॉजिकल नीड्स होती हैं, ठीक है जी। सर क्या होती है ये? तो भैया आपको याद होगा, रोटी कपड़ा मकान, food shelter cloth and sleep. रोटी कपड़ा मकान और नींद, रोटी कपड़ा मकान और नींद, these are some basic needs of human life. Sir जी ये क्या है जी, एक इंसान की बेसिक नीड्स होती है मेरे भाई, ठीक है जी। तो रोटी कपड़ा मकान, ये तो बेसिक नीड्स हैं, सर्वाइवल नीड्स हैं, फिजियोलॉजिकल नीड्स हैं, ठीक है जी। So the first basic need of any person is रोटी कपड़ा मकान और नींद, ठीक है जी। Okay, how the company can satisfy this need भाई? कंपनी इस नीड को सेटिस्फाई कैसे कर सकती है? रोटी कपड़ा मकान और नींद, हर एक एम्प्लॉय की बेसिक नीड्स को, सेफ्टी नीड्स को, सॉरी सर्वाइवल नीड्स को सेटिस्फाई कैसे करेगी? तो by providing basic pay and salary, by providing basic pay and by providing basic pay and salary, by providing basic pay and salary. तो भैया बेसिक पे और सैलरी देकर, ठीक है जी, हम लोग क्या करते हैं, एम्प्लॉइज की इस नीड को सेटिस्फाई करते हैं। तो बेसिक सैलरी मिल जाएगी अगर उस एम्प्लॉय को, तो उसके रोटी का जुगाड़ हो गया, कपड़े का जुगाड़ हो गया, मकान का जुगाड़ हो गया। और जब ये इन तीन चीज का जुगाड़ हो जाता है तो नींद भी बढ़िया आती है, ठीक है जी। डन। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। Sir the next need is safety and security need.
Safety and security need. तो भैया रोटी कपड़ा मकान का जुगाड़ हो गया, आज का तो हो गया, कल का, परसों का, एक साल बाद का, छह साल बाद का, दस साल बाद का, रिटायरमेंट के बाद का, बहुत सारी नीड्स हैं मेरे भाई, यस नो सर, बहुत सारी नीड्स हैं। तो दूसरी नीड क्या निकल के आती है मेरे भाई? दूसरी नीड निकल के आती है safety and security need. The second need safety and security. Sir safety और सिक्योरिटी किन चीजों से? तो सेफ्टी और security physical and emotional harm से। सर आज रोटी कपड़ा मकान मिल रहा है, कल को नहीं मिलेगा तो मुझे फिजिकली और इमोशनली हार्म होगा, ठीक है जी। तो safety and security from, from physical and emotional harm. तो भैया फिजिकल और इमोशनल हार्म से सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। क्या बोला मैंने भाई? मैंने बोला फिजिकल एंड इमोशनल हार्म से सेफ्टी एंड सिक्योरिटी जो है ये हमारी सेकंड नीड है, ठीक है जी। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी जो है बालको हमारी सेकंड नीड है। आगे बढ़ते हैं सर, आगे सुनो मेरे भाई। अब भैया सेफ्टी एंड सिक्योरिटी तो है, लेकिन कंपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी नीड को सेटिस्फाई कैसे करेगी? कंपनी आज रोटी के मकान का इंतजाम कर रही है, पांच साल बाद, दस साल बाद ये जो नीड आ रही है एम्प्लॉइज की, इसे सेटिस्फाई कैसे करेंगे? तो एक काम करते हैं ना, उनको जॉब सिक्योरिटी दे देते हैं, उनको पेंशन प्लान, प्रोविडेंट फंड दे देते हैं, ठीक है जी। अगर job security, pension plan, provident fund दे देंगे तो कंपनी के साथ भी और कंपनी के बाद भी उनका जुगाड़ हो जाएगा, ठीक है जी। ओके, तो, तो by providing job security, pension plans, by providing job security, by providing job security, pension plans, और क्या आएगा? By providing job security, pension plans और प्रोविडेंट फंड एटसेट्रा, ये सब चीजें देके हम एम्प्लॉइज के सेफ्टी और सिक्योरिटी नीड को पूरा करते हैं। चलिए सर, अब भैया सेफ्टी सिक्योरिटी का जुगाड़ भी हो गया, अब अगली नीड क्या आएगी? So the next need is guys friendship need. Friendship need, इसको बाल को हम लोग सोशल नीड भी कहते हैं, सोशल नीड। इसको बाल को हम लोग एफिलिएशन नीड भी कहते हैं, एफिलिएशन नीड। तो भैया रोटी कपड़ा मकान का जुगाड़ हो गया, उसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी मिल गई। अब क्या नीड निकल के आएगी हमारी? भैया दोस्त होने चाहिए। जिस कंपनी में जाता हूं उस कंपनी में दो चार लोग हों जो इनसे मेरी बातचीत होती हो, जिस कंपनी में मैं जाता हूं वहां पर दो चार लोग हो जिनको मेरे आने और ना आने से चिंता होती हो। कंपनी में दो चार दोस्त हो जो मेरी उदासी पर उदास होए, मेरी खुशी पे खुश होए, है ना।
Need of belongingness, friends and relations, love and affection. तो इस तरह की नीड मेरे भाई निकल के आती है। अब सर ये नीड सेटिस्फाई कैसे होगी? How the company can satisfy this need guys? Company इस नीड को सेटिस्फाई कैसे कर सकती है? तो by, by creating informal organisation. Sir अगर हम लोगों ने इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट कर दिया तो एम्प्लॉइज की ये नीड सेटिस्फाई हो जाएगी। अगर मैंने क्या क्रिएट कर दिया सर, अगर मैंने इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट कर दिया तो एम्प्लॉइज की ये नीड जो है सेटिस्फाई हो जाएगी। अगर मैंने क्या कर दिया, जल्दी बताओ सर, अगर मैंने, आ, कॉर्डियल रिलेशंस क्रिएट कर दिए, ग्रुप्स बना दिए, यूनियंस बना दिए, तो ये आपस में इंटरेक्ट करेंगे और इनके जो सोशल रिलेशंस हैं, जो ब्लड रिलेशंस हैं, वो थोड़े से क्लियर हो जाएँगे गाइस। ठीक है जी, ओके, सेटिस्फाई हो जाएँगे। चलो तो by creating, by creating cordial relations, cordial relations का मतलब क्या है बालको? बेटर रिलेशंस, क्लियर रिलेशंस, ठीक है जी, and, uh, informal organisation, groups etcetera. ठीक है जी, तो ये सब करके जो है हम एम्प्लॉइज की फ्रेंडशिप और सोशल नीड्स को पूरा करते हैं मेरे भाई। ठीक है जी, आगे बढ़े, चलो फोर्थ पे आते हैं जी। Fourth one everyone, the fourth one, अगली नीड क्या है मेरे भाई? Esteem need. The next need is guys esteem needs, जिसको बालको हम लोग क्या बोलते हैं? स्टेटस नीड। इसको बालको हम लोग और क्या बोलते हैं जी? एस्टीम नीड, स्टेटस नीड, ठीक है जी, रिस्पेक्ट नीड, अटेंशन नीड, है ना जी गाइस। तो how the company can satisfy this need? Sir company इस नीड को सेटिस्फाई कैसे करती है मेरे भाई, जल्दी बताइए प्लीज। कंपनी इस नीड को सेटिस्फाई कैसे करती है? हाँ जी बाल, कंपनी इस नीड को सेटिस्फाई कैसे करती है सर? अब ये लोगों को रिस्पेक्ट दो, क्या होता है जिस कंपनी में आप काम करते हो, जो आपके दोस्त हैं, उन दोस्तों के बीच में दोस्त तो बन गए, उन दोस्तों के बीच अब हमें चाहिए अटेंशन, अब अपने को चाहिए फुल इज्जत, ठीक है जी। तो भी इज्जत वाली, अटेंशन वाली, ईगो वाली जो नीड होती है, that need is known as, uh, esteem need, status need, respect need, attention need, ठीक है, the need of prestige, recognition, ego, attention, etcetera guys, ठीक है जी। And how the company can satisfy this need guys. अब लोग जो है कंपनी के अंदर लोगों को, हम अपने एम्प्लॉइज को जो है फुल इज्जत कैसे दिलवाएं? तो हम उनको फुल इज्जत कैसे दिलवाएं? तो भैया एक काम करो ना, सिंपल सिंपल एक काम कर दो, तो जी उनको बाय गिविंग प्रमोशन, प्रमोशन दे दो, by giving promotion, rank, status, rank 1 दे दो, अपने आप इज्जत मिल जाएगी। स्टेटस दे दो बॉस का, मैनेजर का, ठीक है जी, ओके, पर्सनल कैबिन दे दो उनको। तो ये सब चीजें क्या करती हैं जी, एक एम्प्लॉइज के मन में, बाकी एम्प्लॉइज के मन में एक एम्प्लॉय को लेकर इज्जत बढ़ाती हैं, ठीक है जी, डन एवरीवन। चलिए अब आगे बढ़ते हैं sir. Sir the last need in the, the last need in the hierarchy theory is self actualization need. बालको जिसके दो नाम और भी हैं, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जेशन नीड, जिसको बालको हम लोग और क्या बोलते हैं जी, सेल्फ रियलाइजेशन नीड, और इसको बालको हम लोग सेल्फ फुलफिलमेंट नीड भी कहते हैं, सेल्फ फुलफिलमेंट नीड भी कहते हैं गाइस, ठीक है जी। तो self actualization need, self realization need और self fulfilment need. Sir how the company can satisfy this need? नहीं, पहले this need belongs to what? Sir ये नीड किस चीज को इंडिकेट कर रही है कि देखो यार हर एक इंसान की एक हाईएस्ट लेवल नीड होती है, मानते हो कि नहीं मानते हो? बिल्कुल मानते हैं सर। सर हर एक इंसान की एक हाईएस्ट लेवल नीड होती है, वही नीड जो है क्या कहलाती है जी, self actualization need. The highest level need of a person. Sir एक इंसान की हाईएस्ट लेवल नीड को हम लोग क्या बोलते हैं जी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड या फिर सेल्फ रियलाइजेशन नीड। हाँ जी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड या फिर इसको हम लोग सेल्फ रियलाइजेशन नीड भी कहते हैं गाइस, ठीक है, highest level need of a person. Sir company इस नीड को सेटिस्फाई कैसे करेगी? How the company will satisfy this need guys? तो भैया देखो इस नीड को सेटिस्फाई करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन हम ये मान लेते हैं कि अगर कंपनी का गोल अचीव हो गया तो सबका गोल अचीव हो गया गाइस, ठीक है जी। तो क्या लिखेंगे, by achieving the goals of the organisation, by achieving the goals of the organisation. Sir एक ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करके भी, एक ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करके भी हम लोग जो है ये काम कर सकते हैं गाइस। तो by achieving the goals of the organisation we can satisfy this need, ठीक है जी, डन एवरीवन। चलो तो ये सारी नीड बात हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी।
लेट्स टॉक अबाउट बालको इंसेंटिव्स। इंसेंटिव्स क्या होते हैं बालको? देखो इंसेंटिव्स वो लालच होते हैं ना, वो बेनिफिट, वो टेक्निक, वो टूल होती है ना जिसके थ्रू हम एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाना चाहते हैं। सर वो incentives are the techniques, tools, method, chances, benefits given to the employees to increase their performances. ध्यान रखना सर, इंसेंटिव्स वो जुगाड़ हैं जिनका इस्तेमाल करके हम लोग एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं गाइस। तो एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाने के जुगाड़ को हम क्या बोलेंगे सर? हम बोलेंगे इंसेंटिव्स। ठीक है जी, तो incentives are the financial and the non-financial benefits, techniques, tools given to the employees to feel motivated and encouraged so that they can perform better, ताकि वो लोग जो हैं ज्यादा परफॉर्म कर सके। डन बालको। अब सर इंसेंटिव्स जो होते हैं गाइस वो दो तरह के होते हैं। इंसेंटिव्स जो होते हैं बालको वो दो तरह के होते हैं सर। एक होता है फाइनेंशियल इंसेंटिव, दूसरा होता है नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव। सर एक होता है फाइनेंशियल इंसेंटिव, दूसरा होता है जी नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव। अब मुझे बताइएगा what is the meaning of financial incentive and what is the meaning of non financial incentive. हाँ जी बालको, फाइनेंशियल इंसेंटिव क्या होता है, नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव क्या होते हैं, जल्दी बताइए। सर फाइनेंशियल इंसेंटिव्स वो इंसेंटिव्स होते हैं which can be calculated in terms of money. Sir Jin incentives को हम पैसे के टर्म में कैलकुलेट कर सकते हैं उन इंसेंटिव्स को बालको हम लोग फाइनेंशियल इंसेंटिव्स कहते हैं। और वो इंसेंटिव्स जिनको हम पैसे की टर्म में कैलकुलेट नहीं कर सकते उन इंसेंटिव्स को बालको हम लोग नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स कहते हैं। डन बालको, डन एवरीवन। तो financial incentives are those incentives which can be calculated in terms of money. Sir financial incentives are those incentives which can be calculated in terms of money. तो भैया वो इंसेंटिव जिनको हम पैसे की टर्म में कैलकुलेट कर सकते हैं फाइनेंशियल, और वो इंसेंटिव जिनको हम पैसे की टर्म में कैलकुलेट नहीं कर सकते नॉन फाइनेंशियल। क्लियर है? डन। चलिए सर फाइनेंशियल इंसेंटिव देखो यहां पे लिखा भी हुआ है, financial incentive refers to incentive which are measurable in monetary terms for better performance. ठीक है जी, पहले पे आ जाओ सर, पे एंड अलाउंसेस। हाँ जी बालको, पे एंड अलाउंसेस। मेरे भाई अगर मैं आपको टाइम से सैलरी, पे मतलब क्या होता है, सैलरी तो होता है, तो अगर मैं बालको आपको टाइम से पे देने लगूं, अगर मैं आपको टाइम से सैलरी देने लगूं, अलाउंस मतलब बालको रेंट अलाउंस कैश मिल रहा है, ट्रैवलिंग अलाउंस कैश मिल रहा है, ठीक है जी, एंटरटेनमेंट अलाउंस कैश मिल रहा है, बैंक में आ रहा है। तो पे एंड अलाउंसेस अगर टाइम पे मिलते रहे तो मेरी परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली ज्यादा अच्छी होती है। ठीक है जी, टाइम से पैसा मिलना चाहिए बस। क्यों? अगला है मेरे भाई प्रोडक्टिविटी लिंक्ड वेज इंसेंटिव। मेरे भाई अगर मैंने आपकी प्रोडक्शन को, अगर मैंने आपकी प्रोडक्शन को लिंक कर दिया किससे सर जी, अगर मैंने आपकी प्रोडक्शन को लिंक कर दिया आपके वेज से, आपके पैसे से, अगर मैंने आपके प्रोडक्शन को लिंक कर दिया आपके वेज से, आपके पैसे से, तो क्या होगा जी, आप जो है ज्यादा कमाने के चक्कर में आप ज्यादा बनाने लग जाते हैं। ठीक है जी, तो हमें क्या करना है, हमें एक जुगाड़ लगाना है, एम्प्लॉइज की प्रोडक्शन को बढ़ाना है ना, एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाना है, तो एक काम करो, उनके प्रोडक्शन को उनके वेज से लिंक कर दो, तो वो ज्यादा ज्यादा कमाने के चक्कर में, ज्यादा कमाने के चक्कर में ज्यादा बनाने लग जाएंगे। Okay done. बोनस क्या होता है देखो, बोनस का भी इस्तेमाल हम लोग करते हैं एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाने का। देखो bonus is an amount that is paid over and above the salary. Bonus जो है बालको वो अमाउंट है जो हम सैलरी के ऊपर देते हैं ऑन सम स्पेशल ओकेशंस। तो किसी स्पेशल ओकेशन पे हम आपको देंगे। बोनस बालको एक ऐसा अमाउंट है जो मैं अपने एम्प्लॉइज को दूंगा, वो भी किसी स्पेशल ओकेशन पर। तो bonus is an amount given to the employees on some special occasions. Bonus is an amount given to the employees on some special occasions. ठीक है जी, तो किसी स्पेशल ओकेजन पर जब मैं आपको बाल को एक्स्ट्रा अमाउंट दूंगा, that is known as bonus. Silver jubilee हो गया हमारा, गोल अचीवमेंट हो गया, एनुअल डे हो गया बाल को। ठीक है जी, इससे क्या होता है, देखो बोनस मिलता है ना तो बहुत सारे हमारे जो पिछले पेंडिंग काम होते हैं वो पूरे होते हैं, टेंशन कम होती है, परफॉर्मेंस बढ़ती है गाइस। ठीक है, प्रॉफिट शेयरिंग, देखो यार मैंने क्या किया, मैंने एम्प्लॉय जुगाड़ लगाया है किया, देखो मुझे एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाना था। अब एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए मैंने सोचा कि यार एक काम करता हूं, एम्प्लॉइज को ना हमारे प्रॉफिट का कुछ शेयर जो है मैं हमारे एम्प्लॉइज को दे देता हूं। है जी, अब ये पूरा प्रॉफिट हुआ, सुनना पड़ जाए सर, ये पूरा प्रॉफिट हुआ और प्रॉफिट का ये वाला हिस्सा जो है, प्रॉफिट का बाल को ये वाला हिस्सा जो है मैंने एम्प्लॉइज को दे दिया। एम्प्लॉइज को लगा क्या शानदार कंपनी है यार, इतना प्रॉफिट हुआ मुझे इतना दे दिया, इतना प्रॉफिट हुआ मुझे इतना दे दिया, अगर ज्यादा होता तो और ज्यादा मिलता। ठीक है जी, तो प्रॉफिट शेयरिंग एक ऐसा जुगाड़ है जिसके थ्रू हम एम्प्लॉइज को अपना पार्ट ऑफ प्रॉफिट देते हैं। एम्प्लॉइज क्या करते हैं, एम्प्लॉइज सोचते हैं कि यार इतना प्रॉफिट हुआ इतना मिल गया, एक काम करते हैं हमें भैया प्रॉफिट और ज्यादा होगा तो हमें यार और ज्यादा पैसा मिलेगा, है ना, और प्रॉफिट अगर और ज्यादा हो गया, अगर कंपनी को और ज्यादा प्रॉफिट हो गया तो भैया हमें और ज्यादा मिलेगा, और अगर और ज्यादा प्रॉफिट हो गया तो भैया हमें तो और भी ज्यादा मिलेगा, है ना। तो एम्प्लॉइज जो है अपना पार्ट ऑफ प्रॉफिट बढ़ाने के चक्कर में कंपनी का पार्ट ऑफ प्रॉफिट बढ़ा देते हैं, एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस बढ़ गई। ठीक है जी, ओके गाइस, डन गाइस। चलिए अगला है जी रिटायरमेंट बेनिफिट। तो रिटायरमेंट बेनिफिट कौन कौन से होते हैं मेरे भाई? Pension plans, और प्रोविडेंट फंड। तो पेंशन प्लान्स और प्रोविडेंट फंड मेरे भाई, ये दो जो है रिटायरमेंट बेनिफिट है, कब मिलेंगे, किसको मिलेंगे? हाँ जी, pension plans and provident fund guys क्या है जी? पेंशन प्लान और प्रोविडेंट फंड कब मिलेंगे, किसको मिलेंगे? तो pension plan and provident fund बाल को उन एम्प्लॉइज को मिलेंगे those who will perform better. ये फैसिलिटी पेंशन प्लान वाली और प्रोविडेंट फंड वाली फैसिलिटी उनको मिलेगी those who will perform better. ठीक है जी, डन। स्टॉक ऑप्शन और को पार्टनरशिप, सर स्टॉक ऑप्शन और को पार्टनरशिप का मतलब क्या होता है कि जब मैं अपने एम्प्लॉइज को कंपनी के शेयर्स ऑफर कर दूँ, भैया आप मेरे एम्प्लॉइज हो यार, दिन रात एक काम करते हो, तो मैं उन एम्प्लॉइज को कंपनी के शेयर इश्यू करूँगा जो अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो मार्केट प्राइस से कम पर या ऑलमोस्ट फ्री में जो है हम अपने एग्जिस्टिंग जो एम्प्लॉइज हैं उनको जो है शेयर्स ऑफर करते हैं, ठीक है जी, as a as a reward for their hard work, as a reward for their better performance, that is known as stock option and co partnership. Perquisite, sir travelling allowance मिला था आपको, और हमने गाड़ी दे दी। सर रेंट अलाउंस मिला था आपको, हमने हमने घर दे दिया। एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला था आपको, हमने प्लेन ही पकड़ा दिया, टिकट लो भैया, टिकट लो, घूमने जाओ। तो जब बेनिफिट इन काइंड मिलेगा ना, उसे परक्विसिट्स बोलते हैं, shortly known as perks. Benefit in kind, benefit in kind is known as perquisite, shortly known as perks. ठीक है जी, ओके। चलिए, नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स मैंने पहले बता चुका हूं गाइस। नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स वो इंसेंटिव्स होते हैं जो पैसे के टर्म में कैलकुलेट नहीं किए जा सकते। सर वो इंसेंटिव जिनको हम पैसे के टर्म में कैलकुलेट नहीं कर सकते, those incentives are known as non financial incentives. ठीक है जी, पहला क्या है जी? स्टेटस। अगर बालको मैं आपको एक स्टेटस दे दूं टॉपर का, हाँ जी, you are the topper, you are the topper topper topper, तो अगर आपको एक स्टेटस मिल जाएगा कि आप टॉपर हो, तो स्टेटस को मेंटेन करने के लिए कई बार आपको परफॉर्मेंस बढ़ानी पड़ेगी। To maintain that status you have to increase your performance. तो ये भी एक जुगाड़ है, साइकोलॉजिकल जुगाड़ है। ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट, सर देखो अगर आपको एक पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट मिलेगा ना, पॉजिटिव जहाँ पर अच्छे से आपसे बात होती है, जहाँ का वेंटिलेशन बड़ा अच्छा है, लाइटिंग बड़ी अच्छी है, माहौल बड़ा अच्छा है, ठीक है जी, फ्रेगनेंस बड़ी अच्छी है, हर एक चीज अच्छी है वहाँ पर, तो पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट में परफॉर्मेंस अच्छी निकलती है। पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट में हमेशा परफॉर्मेंस अच्छी निकलती है गाइस, ठीक है। अगला है जी रिकग्निशन प्रोग्राम। तो मेरे भाई देखो क्या करना है, हमें सिर्फ कॉन्ग्रेचुलेट करना है। हाँ जी, हमें सिर्फ कॉन्ग्रेचुलेट करना है गाइस, ठीक है जी। तो अगर हम किसी को कॉन्ग्रेचुलेट करेंगे तो कॉन्ग्रेचुलेट करने से मान लीजिए भैया बहुत बढ़िया, शाबाश, क्या काम किया है आपने, बहुत बेहतरीन। तो सिर्फ कॉन्ग्रेचुलेट करने भर से एक एम्प्लॉय मोटिवेट हो जाता है और वो अच्छा परफॉर्म करता है। तो एम्प्लॉइज रिकग्निशन प्रोग्राम के अंदर हमें कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहिए एम्प्लॉइज को फॉर their better performance, ताकि वो और फ्यूचर में अच्छा परफॉर्म करें, ठीक है जी। उन्हें अवार्ड या फिर सर्टिफिकेट्स देने चाहिए, उन्हें अवार्ड या फिर सर्टिफिकेट्स देने चाहिए। हमें अपने एम्प्लॉइज को अवार्ड और सर्टिफिकेट्स देने चाहिए। इससे क्या होगा सर, अवार्ड और सर्टिफिकेट जीत के they will be excited to perform again and to get the award again. ठीक है जी, they will perform better. Sir notice board, company के नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस लगा दिया जाए, एम्प्लॉय ऑफ द मंथ, आपकी फोटो लगी हो, एक ताज बना हुआ हो और नीचे लिखा हुआ हो एम्प्लॉय ऑफ द मंथ। ओए होए ओए होए होए होए, क्या फीलिंग आती है गाइस, क्या फीलिंग आती है, है ना। तो यहां पर एम्प्लॉय ऑफ द मंथ लिखा होगा, इस मेरी फोटो लगी हो, तो इससे मैं मोटिवेटेड होऊंगा and, and I will try to perform better next time as well so that I can get my photo again there. ठीक है जी, डन। चलिए next one, T shirts, caps, badges etcetera, है ना बाबू। टी शर्ट देकर, कैप देकर, आईपीएल में कैप मिलती है guys, those who will perform get better will get the orange cap, purple cap, है ना। तो क्या है सर, रिकॉग्निशन प्रोग्राम, कांग्रेचुलेट करना भैया, ठीक है जी, अवार्ड सर्टिफिकेट देना, उनका नाम नोटिस बोर्ड पे लगाना, या फिर उनको टी शर्ट्स और कैप्स वगैरह, बैजेस वगैरह देना। ठीक है जी गाइस, डन। तो ये सारे तरीके करके भी हम एम्प्लॉइज की परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट है करियर एडवांसमेंट अपॉर्चुनिटी, आपके करियर को अच्छा बनाने वाली अपॉर्चुनिटीज आपको देकर, आपके करियर को अच्छा बनाने वाली अपॉर्चुनिटीज अगर मैं आपको ऑफर करता हूं, तो जब आपको करियर एडवांसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी ना, तो you will perform better in that case. ठीक है, जॉब एनरिचमेंट, जॉब एनरिचमेंट का मतलब होता है भाई जॉब को इंटरेस्टिंग बनाना। जॉब एनरिचमेंट का मतलब क्या है, जॉब इंटरेस्टिंग बनाना। और जॉब इंटरेस्टिंग कब बनती है? जब आपके पास ज्यादा पावर, ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज्यादा स्टेटस हो। तो मैं क्या करूंगा, आपकी जॉब को एनरिच करूंगा, आपकी जॉब को इंटरेस्टिंग बनाऊंगा, so that you can perform better. ठीक है, जॉब सिक्योरिटी, आपकी जॉब परमानेंट कर दूंगा तो आपको डर नहीं होगा कि यार मेरी जॉब जाएगी भी। You will be focused and dedicated and in that case you will perform better. Employees participation, या देखो जब मैं कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेता हूं ना, अगर मैं आपको बोलूं कि भैया अपनी राय दो, आप पार्टिसिपेट करो मेरे इंपॉर्टेंट डिसीजन में, आप लोग राय दोगे, मैं डिसीजन लूंगा, उसके बाद जब आपसे पूछ के डिसीजन लिया है तो आप अपना हंड्रेड परसेंट दोगे। बिना पूछ लेता तो शायद आप अच्छा परफॉर्म नहीं करते, लेकिन जब आपसे पूछ के डिसीजन लिया है, so in that case you will perform better. Employees empowerment, employees को फ्रीडम दे दी कि जो मन में आए करो, डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया, do whatever you want to do. इससे एम्प्लॉइज मोटिवेटेड फील करते हैं और वो अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं गाइस। ठीक है जी, डन एवरीवन, डन है क्या? जल्दी बताइए please. Done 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 done.
चलिए सर, तो बात चल रही थी मेरे भाई लीडरशिप की, तो लीडरशिप क्या होता है अब मैं आपको डायग्राम बना के ऑलरेडी दिखा चुका हूं सर। लीडरशिप वो प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा लोगों को लीड किया जाता है सर, इन्फ्लुएंस किया जाता है ताकि वो स्ट्राइव विलिंगली कर सकें, वर्क विलिंगली कर सकें गाइस, स्ट्राइव विलिंगली कर सकें और वर्क विलिंगली कर सके मेरे भाई। तो leadership is the process, leadership वो प्रक्रिया है। लीडरशिप क्या है मेरे भाई? लीडरशिप वो प्रक्रिया है, ठीक है। Leadership is the process of influencing the behaviour of other people so that they work willingly, ताकि वो खुद से अपने मन से काम कर सके गाइस, गोल को अचीव करने के लिए, कॉमन गोल को अचीव करने के लिए गाइस, ठीक है, डन। चलिए जी, अब आते हैं guys features of leadership. The heading is guys features of leadership, features of leadership. Sir leadership के क्या क्या फीचर्स हैं? तो पहला फीचर है मेरे भाई, लीडरशिप क्या इंडिकेट करता है? तो leadership indicate the ability of an individual. कितने अच्छे से आप लीड कर सकते हो, हाँ जी, कितने अच्छे से जो है आप लीड कर सकते हो। तो अगर आपकी लीडरशिप अच्छी है, इसका मतलब ये है कि अंदर आपके अंदर एबिलिटीज अच्छी है लीड करने की। अगर लीडरशिप खराब है, इसका मतलब ये हुआ कि आपकी एबिलिटीज खराब है लीड करने की, ठीक है जी। और लीडरशिप करने में फीचर क्या है दूसरा, लीडरशिप का दूसरा फीचर है मेरे भाई, leadership tries to bring change in the behaviour of others. Leadership जो है बालको लोगों के बिहेवियर के अंदर चेंज लाने के लिए किया जाता है। कैसा चेंज? स्ट्राइव विलिंगली वाला चेंज, ताकि वो खुद से अपना हंड्रेड परसेंट दे सके। लीडरशिप इज द कंटिन्यूअस बालको हमें लीडरशिप एक बार नहीं करना, लीडरशिप हमें बार बार करना पड़ता है। मुझे बार बार लोगों को इन्फ्लुएंस करना पड़ता है ताकि वो स्ट्राइव विलिंगली कर सकें, ताकि वो लोग स्ट्राइव विलिंगली कर सकें। Leadership is exercise to achieve some common goals of the organisation. बालको लीडरशिप हमेशा जो है कुछ कॉमन गोल्स को अचीव करने के लिए किया जाता है गाइस, ठीक है। तो leadership is exercised to achieve some common goals. Company के जो भी कॉमन गोल्स होंगे उन कॉमन गोल्स को अचीव करने के लिए ही लीडरशिप किया जाएगा। So leadership tries, leadership is exercised to achieve some common goals. Leadership कभी भी इंडिविजुअल गोल्स के लिए नहीं होता, क्योंकि लीडरशिप हमेशा ग्रुप की होती है। अब ग्रुप की होगी तो कॉमन गोल्स होंगे, ठीक है। तो leadership is exercise to achieve some common goals of the organisation. आगे leadership indicates the interpersonal relationship. Leadership क्या इंडिकेट करता है मेरे भाई? रिलेशनशिप को इंडिकेट करता है। लीडरशिप अच्छी होगी तो रिलेशनशिप अच्छा होगा, और लीडरशिप बेकार होगी तो रिलेशनशिप भी बेकार ही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी, लीडरशिप स्टाइल पे आते हैं बालको। There are three styles of leadership, there are three styles of leadership. हाँ जी बालको, लीडरशिप स्टाइल जो टोटल कितने होते हैं? There are three styles of leadership. Total जो है तीन स्टाइल है लीडरशिप के, एक बार देख लेते हैं। स्टाइल्स ऑफ लीडरशिप, ठीक है जी। सर पहला है autocratic, sir the first one is guys autocratic. Autocratic जिसको बालको हम लोग अथॉरिटेटिव भी कहते हैं leadership. The second one is guys democratic, जिसको बालको हम लोग पार्टिसिपेटिव भी कहते हैं। ठीक है जी, okay. And the third one is guys laissez faire, जिसको बालको हम लोग फ्री रेन भी कहते हैं। डन बालको, चलिए जी। तो there are three styles of leadership मेरे भाई, ऑटोक्रेटिक और अथॉरिटेटिव। ऑटोक्रेटिक और अथॉरिटेटिव लीडरशिप क्या होती है जी? Just like centralisation, just like centralisation बालको, जिसमें ए जो होगा वो लीडर होगा और बी, सी और डी मेंबर्स और फॉलोअर्स होंगे मेरे भाई। तो ए जो है मेरे भाई क्या है जी? ए लीडर है और बी सी डी क्या है जी? मेंबर्स और फॉलोअर्स हैं। ए क्या है जी? लीडर है और बी सी डी क्या है जी? मेंबर्स और फॉलोअर्स हैं। और उन मेंबर्स और फॉलोअर्स को, हाँ जी गाइस, उन मेंबर्स और फॉलोअर्स के रिगार्डिंग सारे डिसीजन कौन लेगा? ए लेगा। तो under autocratic style of leadership, under autocratic और authoritative style of leadership, all the decision is taken over by the leader only. सारे डिसीजन लीडर लेता है। अगर आप एरो देखें तो वन वे कम्युनिकेशन है गाइस, वन साइडेड है ना, मतलब लीडर ऑर्डर लेगा, आपको पास कर देगा, आप पलट के जवाब नहीं दोगे, चुपचाप फॉलो करोगे। ठीक है जी। सर यहां पर सबॉर्डिनेट्स इतने योग्य नहीं होते, यहां पर सबॉर्डिनेट्स इतने योग्य नहीं होते, इतने कॉम्पिटेंट नहीं होते गाइस। तो क्या लिखेंगे मेरे भाई यहां पर? सबॉर्डिनेट सेंटर लीडरशिप भी इसका नाम है, इसका नाम है सबॉर्डिनेट सेंटर्ड लीडरशिप। अगला है जी डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप गाइस। तो डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप क्या कहता है? डेमोक्रेटिक और participative leadership is that style of leadership, ठीक है जी, in which the decision is taken over by the leader but after consulting the members और फॉलोअर्स। भाई डिसीजन तो लीडर ही लेगा, लेकिन सारे मेंबर्स से पूछने और बतियाने के बाद लेगा। तो उस स्टाइल ऑफ लीडरशिप को क्या बोलते हैं जी? उसको बोलते हैं जी हम लोग डेमोक्रेटिक स्टाइल ऑफ लीडरशिप। ठीक है जी, डायग्राम बनाना कंपलसरी है आपको एग्जाम के अंदर अगर क्वेश्चन आता है गाइस तो, ठीक है, डन। सर यहां पर क्या होगा जी? यहां पर टू वे कम्युनिकेशन है, मैं आपसे पूछूंगा, आप मुझे जवाब दोगे, उसके बाद मैं डिसीजन लूंगा, तो टू वे कम्युनिकेशन हो गया गाइस, ठीक है जी। और इसको और क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेरे भाई ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप।
ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप भी कहा जाता है गाइस इसको, ठीक है जी। आ जाओ सर लेसेस फेरे पे आ जाओ, लेसेस फेरे पे। Sir laissez faire is that style of leadership. Laissez faire क्या है मेरे भाई? वो है स्टाइल है लीडरशिप का जिसमें लीडर जो है सारी फ्रीडम दे देता है मेंबर्स और फॉलोअर्स को। Under this style of leadership leader give all the freedom to the members और फॉलोअर्स। लीडर जो है सारी फ्रीडम दे देगा किसको? मेंबर्स और followers. Do whatever you want to do man, but don't trouble your माता पिता एंड भारत माता। ठीक है जी, ओके। तो ए जो है एक ऐसा लीडर है जो सारी फ्रीडम देता है कि यार आप लोग खुद करो जो करना है, ठीक है जी। You are competent enough, you are professionalist, you are expert, you are trustworthy for me, you are trustworthy for me, तो do whatever you want to do, जो मन में आए आप लोग कर सकते हैं गाइस, ठीक है जी। यहां पर क्या है sir, free flow of communication है सबऑर्डिनेट के बीच में, और यहां पर सबऑर्डिनेट ट्रस्टवर्दी भी हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेरे भाई subordinate centred leadership, subordinate centred leadership भी कहा जाता है इसको, ठीक है जी। इसको बालको सबऑर्डिनेट सेंटर्ड लीडरशिप भी कहते हैं। डन डन एवरीवन। ऑटोक्रेटिक कर लिया हम लोगों ने, डेमोक्रेटिक भी हो गया हमारा, लेसेस फेरे भी हो गया। लेट्स टॉक अबाउट कम्युनिकेशन बालको। तो कम्युनिकेशन का मतलब बालको मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूं sir. Communication, communication is the process of sharing of idea, thought, feeling, fact, emotion, information by the sender with the receiver to create common understanding. Main motive क्या है जी? कॉमन अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना मेन मोटिव था, ठीक है जी, ओके। तो ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बात को, जल्दी से आ जाते हैं मेरे भाई कम्युनिकेशन प्रोसेस पे। हाँ जी गाइस, कम्युनिकेशन प्रोसेस देखो, कम्युनिकेशन प्रोसेस में सबसे पहले कौन होगा मेरे भाई? एक सेंडर होगा। सबसे पहले कौन होगा मेरे भाई? सेंडर होगा। सेंडर कौन होगा? Sender is the person who have idea, thought, feeling, fact, emotion that he want to share with the receiver. तो सेंडर वो पर्सन है जिसके माइंड में क्या है जी? आइडिया है, थॉट है, फीलिंग है, फैक्ट है, इमोशन है, जो वो रिसीवर के साथ शेयर करना चाहता है, ठीक है जी। उसके बाद बात को ये फर्स्ट हो गया, सेकंड भाई थोड़ा आगे पीछे डायग्राम के अंदर है, मैं नंबरिंग कर रहा हूं, वो परफेक्ट है, ठीक है जी। सर दूसरा हो गया एनकोडिंग। अब सर जो भी मेरे माइंड में idea, thought, feeling, fact, emotion है, मुझे उसे मैसेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जो भी मेरे माइंड में idea, thought, feeling, fact, emotion है, मुझे उसे मैसेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मैं पिक्चर्स का इस्तेमाल करूंगा, मैं वर्ड्स का इस्तेमाल करूंगा, ठीक है जी। तो पिक्चर्स का इस्तेमाल करना, वर्ड्स का इस्तेमाल करना, ठीक है जी, किस लिए, किस लिए मेरे भाई? हाँ जी, ताकि हम उसे मैसेज में कन्वर्ट कर सकें। तो माइंड से चीजें मैसेज में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को एनकोडिंग कहते हैं।
ठीक है, माइंड से चीजें मैसेज में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को मेरे भाई एनकोडिंग कहते हैं। थर्ड क्या है जी? मैसेज। तो मैसेज वो कंटेंट है जिसके अंदर idea, thought, feeling, fact, emotion लिखा जाता है। ठीक है जी, जिसको जिसको मीडिया और मीडियम के थ्रू, मीडिया और मीडियम के थ्रू रिसीवर तक पहुंचाया जाता है गाइस। ठीक है, तो फोर्थ हो गया मेरे भाई मीडिया और मीडियम, जिस रास्ते से, जिस पत्र के द्वारा, जिस जिस मैसेज के द्वारा, जिस लेटर के द्वारा, ठीक है जी, face to face, telephone, internet, message, video call, आजकल तो बहुत सारे जरिए हैं जिसके थ्रू हम जो है अपना मैसेज आप तक पहुंचाते हैं, that is known as media और मीडियम। उसके बाद क्या होगा मेरे भाई? रिसीवर होगा। Receiver is a person who will receive the message of the sender. Sir receiver वो पर्सन है जो सेंडर के मैसेज को रिसीव करेगा। सर रिसीवर वो पर्सन है जो सेंडर के मैसेज को रिसीव करेगा और उसके बाद वो डिकोड करेगा। किसको? तो उसके बाद करेगा डिकोडिंग। अब रिसीवर को मैसेज मिल गया, अब वो समझेगा कि यार मैसेज क्या है, क्या मैसेज कहना चाहता है, तो मैसेज को माइंड में कन्वर्ट करेगा। सर माइंड से मैसेज में कन्वर्ट किया एनकोडिंग, फिर से मैसेज को माइंड में कन्वर्ट करेगा, समझेगा, उसे बोलते हैं डिकोडिंग। ठीक है जी, उसके बाद वो क्या देगा मेरे भाई? उसके बाद जो है वो फीडबैक देगा। क्या देगा बाल को? उसके बाद वो, उसके बाद वो एक फीडबैक देगा। ठीक है जी, he will give the feedback, he will give the feedback. किसको देगा मेरे भाई? हाँ जी, he will give the feedback किसको? सर सेंडर को, कि हाँ मुझे मैसेज मिल चुका है, मुझे समझ में आ चुका है, मुझे मैसेज मिल चुका है, मुझे समझ में आ चुका है, ये फीडबैक देगा। ठीक है जी, ओके। और लास्ट में वाल को क्या है? नॉइस। नॉइस मतलब वो सारी प्रॉब्लम्स, वो सारी डिफिकल्टीज। नॉइस मतलब वो सारी प्रॉब्लम्स, वो सारी डिफिकल्टीज जो कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर बाधाएं क्रिएट करेंगी, ऑब्स्टेकल्स, हर्डल्स, डिफिकल्टीज, ठीक है जी, problems that will make communication process ineffective. तो जो भी चीज कम्युनिकेशन प्रोसेस को इनइफेक्टिव बनाएगी, जो भी चीज कम्युनिकेशन प्रोसेस को बेकार करेगी, हम उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं भाई नॉइस। ठीक है जी, ओके। तो बालको ये सारे बातें हमने पढ़, पढ़ ली हैं। अब आ जाओ फॉर्म्स और टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन। तो मेरे भाई there are two types of communication, the formal and the informal communication. हाँ जी बालको, फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होता है sir? Formal communication is a communication which flows formally. Sir जो फॉर्मली फ्लो करेगा उसे फॉर्मल कम्युनिकेशन कहते हैं। बहुत बढ़िया sir. Informal communication is a communication which flows informally. मेरे भाई जो इनफॉर्मली फ्लो करेगा उसे बोलेंगे इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। तो फॉर्मल कम्युनिकेशन फॉर्मली फ्लो करता है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन इनफॉर्मली फ्लो करता है गाइस। ठीक है, ओके। अब आ जाओ मेरे भाई फॉर्मल कम्युनिकेशन पे। तो फॉर्मल कम्युनिकेशन भी बालको दो तरह का होता है, एक होता है वर्टिकल कम्युनिकेशन, दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। सर दो तरह का होता है, एक होता है वर्टिकल कम्युनिकेशन, दूसरा होता है horizontal communication. Vertical communication is a communication which flows vertically and horizontal communication is a communication which flows horizontally. ठीक है जी, ओके। सर वर्टिकल कम्युनिकेशन कैसे फ्लो करेगा? या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड।
Vertical communication is a communication which flows vertically, या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड। अपवर्ड कैसे होगा जी? पहले डाउनवर्ड की बात कर लो सर। सुपीरियर से सबऑर्डिनेट जो भी कम्युनिकेशन होंगे उन्हें हम डाउनवर्ड बोलेंगे। Plan, policy, rule, procedure, order, instruction etcetera, ये सारे डाउनवर्ड होते हैं, सुपीरियर सबऑर्डिनेट से करता है। सर अपवर्ड जो सबऑर्डिनेट सुपीरियर से करे उसे बोलते हैं अपवर्ड कम्युनिकेशन। तो सबऑर्डिनेट क्या बोलता है? सजेशन देता है, अपील करता है, ग्रीवांसेस मतलब कंप्लेंट्स करता है, रिपोर्ट्स होती हैं, प्रपोजल होते हैं एटसेट्रा गाइस। ठीक है, अब आ जाओ मेरे भाई, क्या sir horizontal communication. Horizontal communication is a communication which takes place between the people who are at the same level. जो भी लोग सेम लेवल पे आपस में कम्युनिकेशन करते हैं, जो भी लोग सेम लेवल पे आपस में कम्युनिकेशन करते हैं, that communication is known as horizontal communication guys. Level same होना चाहिए, फिर बोल रहा हूं सर, मैनेजर तो मैनेजर, सुपरवाइजर तो supervisor, level must be same guys. ठीक है, let's talk about informal communication बालको। तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन वो कम्युनिकेशन है मेरे भाई जो इनफॉर्मली फ्लो करता है। Informal communication is the communication which flows informally without following the formal lines. ठीक है जी, and it is also known as grape vine network. मेरे भाई इसको हम लोग ग्रेप वाइन, अंगूरी लताएं, क्योंकि अंगूर की लताओं की कोई फिक्स पैटर्न नहीं होता, तो सिमिलरली इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का भी कोई फिक्स पैटर्न नहीं होता, इसीलिए इनफॉर्मल कम्युनिकेशन को हम लोग ग्रेप वाइन नेटवर्क भी कहते हैं बालको। इनके नेटवर्क्स ट्वेल्थ क्लास में नहीं है। चलिए लास्ट टॉपिक पे आते हैं भाई, barriers of communication. Barriers of communication क्या होता है सर? जो भी चीज कम्युनिकेशन प्रोसेस को इनइफेक्टिव बनाती है, जो भी चीज कम्युनिकेशन प्रोसेस को इनइफेक्टिव बनाती है उसे बोलते हैं बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन मेरे भाई। ठीक है जी, जो भी चीज प्रॉब्लम्स, हर्डल्स, डिफिकल्टीज जो कम्युनिकेशन प्रोसेस को इनइफेक्टिव बनाएंगी उसे बोलेंगे barriers of communication. There are four types of barrier. The first one is semantic और linguistic barriers which occur due to wrong encoding and decoding. Sir wrong encoding और रॉन्ग डिकोडिंग की वजह से जो बैरियर्स क्रिएट होंगे उसे बोलेंगे हम लोग सिमेंटिक और लिंग्विस्टिक बैरियर्स। दूसरा है जी साइकोलॉजिकल और इमोशनल बैरियर्स। साइकोलॉजिकल और इमोशनल बैरियर्स वो होते हैं जो स्टेट ऑफ माइंड और इमोशंस की वजह से क्रिएट होते हैं, और इमोशंस की वजह से क्रिएट होते हैं जी, दैट इज साइकोलॉजिकल बैरियर्स। अगला है जी ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स। मेरे भाई ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स वो बैरियर्स होते हैं जो organisation rules and regulation, organisation rules and regulations की वजह से क्रिएट होते हैं। सर पर्सनल बैरियर्स वो बैरियर्स होते हैं जो पर्सनल रीजंस की वजह से क्रिएट होते हैं।
ठीक है जी, डन है मेरे भाई। चलिए जी आगे बढ़ते हैं फिर, अगर डन है तो। सर सिमेंटिक और लिंग्विस्टिक बैरियर में पहला है बैडली एक्सप्रेस मैसेज। देखो क्या होता है, कभी-कभी अगर हम इंपॉर्टेंट वर्ड भूल जाएँ या रॉन्ग वोकेबुलरी का इस्तेमाल कर लें, इंपॉर्टेंट वर्ड ओमिट हो जाए, omission of some needed word या फिर रॉन्ग यूजेस ऑफ वोकेबुलरी, इन दोनों में से कुछ भी होता है ना, तो मैसेज जो है बैडली एक्सप्रेस हो जाता है और ये एक बैरियर क्रिएट करता है। Symbols with different meaning, sir क्या बोला मैंने? मैंने बोला बाय, आपको लगा हाय, तो क्या है जी, डिफरेंट सिंबल्स, एक ही सिंबल के बहुत सारे मतलब होते हैं, इसकी वजह से भी बैरियर क्रिएट होता है मेरे भाई। फॉल्टी ट्रांसलेशन, सर अगर रिसीवर अच्छा ट्रांसलेटर नहीं है, if I will speak in English then some of you will not be able to understand that what I'm trying to say, because sometimes the message is encoded in one language and it is decoded in another language, language, and if the receiver is not a good translator then there will be a barrier definitely. तो सर कभी-कभी मैसेज एक लैंग्वेज में एनकोड होता है, दूसरे में डिकोड होता है, और अगर रिसीवर अच्छा ट्रांसलेटर नहीं है तो शायद बैरियर क्रिएट होगा ही होगा। अगला है जी अनक्लेरिफाइड अजम्पशन। सर कभी-कभी मैसेज इनकम्प्लीट होता है, सर जी कभी-कभी मैसेज इनकम्प्लीट होता है और इनकम्प्लीट मैसेज की होने की वजह से हम लोग बिना मतलब की अजम्पशन क्रिएट कर रहे होते हैं। जैसे मैं बोलता हूं कल टेस्ट और मैं चला गया ये बोल के, अब आप कंफ्यूज हो रहे हो सर कैसा टेस्ट, कौन सा टेस्ट, कौन से चैप्टर का टेस्ट, कौन से मीडियम में होगा, कहां पर होगा। तो आप लोग क्या कर रहे हो, अनक्लेरिफाइड अजम्पशंस क्रिएट करोगे, है ना, तो वो एक बैरियर हो गया मेरे भाई। अगला क्या है जी, technical jargons, technical words. Workers को एक्सप्लेन करते टाइम, वर्कर्स को एक्सप्लेन करते टाइम हमें टेक्निकल वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, टेक्निकल जार्गन्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। Next one is body language and gesture decoding. Sir मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरे गेस्चर्स मिसमैच नहीं करने चाहिए, वरना बैरियर क्रिएट हो जाएगा। सर मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरे गेस्चर्स मिसमैच नहीं करने चाहिए, वरना बैरियर क्रिएट हो जाएगा। ठीक है जी, ओके। अगला है जी साइकोलॉजिकल और इमोशनल बैरियर। पहला क्या है जी, premature evaluation. Some people have a tendency to react on the message before listening the complete message. Sir पूरा मैसेज सुने बगैर कुछ लोगों की हैबिट होती है उस पर रिएक्ट करना, और इसकी वजह से भी बैरियर क्रिएट होता है। That barrier is known as premature evaluation. Lack of attention, sir ध्यान ही नहीं, अब मैं यहां पढ़ा रहा हूं, कुछ लोगों के ऊपर से नोटिफिकेशन आ रहे हैं, खाना खा लिया क्या, क्या तल रहे हो, है ना, तो इससे सर अटेंशन नहीं है, अटेंशन नहीं है तो मेरी बात आप तक हंड्रेड परसेंट नहीं पहुंच रही, बैरियर क्रिएट हो रहा है सर। अगला है जी डिस्ट्रस्ट। सर ट्रस्ट नहीं होता। अब अगर आपका जानी दुश्मन आपके पास आके बोले कि मेरे पास पांच करोड़ की स्कीम है और सच्ची में है, बट क्या आप उसकी बात मानोगे सर? नहीं सर। तो डिस्ट्रस्ट की वजह से भी कई बार बैरियर क्रिएट होता है। अगला है लॉस ऑफ ट्रांसमिशन। सर एक ओरल कम्युनिकेशन जब भी होगा ना, तो लॉस ऑफ ट्रांसमिशन मतलब तो जी लॉस ऑफ ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है? अपनी ओरिजिनलिटी खो देता है मैसेज। लॉस ऑफ ट्रांसमिशन का मतलब क्या हुआ सर? कई बार मैसेज अपनी ओरिजिनलिटी खो देता है जब वो ओरल कम्युनिकेशन के रास्ते बहुत सारे लेवल्स डिपार्टमेंट लोगों से होकर गुजरता है तो, और इसकी वजह से बैरियर क्रिएट होता है गाइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है जी ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स, जो organisational rules and regulation, responsibility और रिलेशनशिप की वजह से क्रिएट होता है गाइस। पहला है ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसी। कंपनी की पॉलिसी कहती है कि भैया डायरेक्टली जो है एक सबऑर्डिनेट डायरेक्टली सुपीरियर से बात नहीं कर सकता, स्केलर चेन फॉलो करना है। अब उस स्केलर चेन पॉलिसी की वजह से कई बार बैरियर क्रिएट हो जाता है, क्योंकि मैं बात करना चाहता हूं लेकिन कर नहीं सकता। अगला है rules and regulation. Rules and regulation भैया कहता है कि भैया आपको कंपनी में बात ही नहीं करनी, आपको फोन यूज ही नहीं करना। और आज मुझे अर्जेंट कम्युनिकेशन करना था लेकिन मैं नहीं कर पा रहा because of rules and regulation. कभी कभी बॉस जो है ना वो अपने स्टेटस को मेंटेन करने के लिए, कभी कभी बॉस अपने स्टेटस को मेंटेन करने के लिए मुझे अलाउ ही नहीं करते हैं कि मैं उनसे डायरेक्टली बात कर सकूं, बैरियर क्रिएट होता है गाइस, ठीक है। अगला है कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन। सर एक कंपनी में लाखों लोग काम कर रहे होते हैं तो हमें समझ में नहीं आता कि मैं किससे डायरेक्टली बात कर सकता हूं, किससे नहीं कर सकता, कौन मेरा सुपीरियर है, कौन मेरा सुपीरियर नहीं है, और इसकी वजह से भी कई बार बैरियर क्रिएट होता है guys. Organisational facilities, in the lack of organisational facilities like suggestion box और complaint box. Sir suggestion box, complaint box जैसे, सर सजेशन बॉक्स और कंप्लेंट बॉक्स जैसे जो भी हमारे फैसिलिटीज अगर ये नहीं होती है तो कई बार बैरियर क्रिएट होता है मेरे भाई, ठीक है जी। ओके, आज आप सब पर्सनल बैरियर्स पे आते हैं। पहला है जी fear of challenge of authority. Sir डर है, सर जी डर है, मुझे डर है कि मेरा डर आपके अंदर से खत्म ना हो जाए, इसलिए कभी-कभी मैं इंपॉर्टेंट मैसेज जो है छुपा लेता हूं। Sometimes the manager hides some important information because he has a fear that it will lose the, you know, uh, fear from the heart of the employees. Employees के दिलों से जो डर है वो निकल ना जाए, इसलिए मैनेजर कभी-कभी बातें छुपा लेता है और इससे एक बैरियर क्रिएट होता है। Lack of confidence of superior on subordinate. Sir superior का सबऑर्डिनेट के ऊपर कॉन्फिडेंस होता ही नहीं है। सर जी सुपीरियर का सबऑर्डिनेट के ऊपर कॉन्फिडेंस होता ही नहीं है और इसकी वजह से भी कई बार बैरियर क्रिएट होता है मेरे भाई, ठीक है जी। तो lack of confidence of superior on subordinate. Unwillingness to communicate, बात करने का मन नहीं होता, कभी कभी बात करने का मन नहीं होता, बात करने का मन नहीं होगा होगा तो आप उसकी बात सुनोगे नहीं और बैरियर क्रिएट हो जाएगा। लैक ऑफ प्रॉपर इंसेंटिव, कभी कभी हमें कुछ मिलता नहीं है बात ना करके, बात करके कुछ मिले तो हम बात करें, जब कुछ मिल ही नहीं रहा, इंसेंटिव ही नहीं है, कोई फायदा ही नहीं है, तो हम बात ही नहीं करते, बैरियर क्रिएट हो जाता है गाइस, ठीक है। ओके, अब आ जाओ sir measures to overcome the barriers, last topic बाल को, बैरियर्स टू ओवरकम द मतलब को कम करने के लिए क्या क्या मेजर्स हैं, क्या क्या जुगाड़ है, एक बार ये देखते हैं। पहला क्या है मेरा, बी अ गुड लिसनर, एक अच्छे सुनने वाले बन जाओ। अगर आप एक अच्छे सुनने वाले बन जाओगे तो बैरियर खत्म हो जाएगा बहुत सारा।
ठीक है जी, ओके। दूसरा क्या है मेरे भाई, कंसल्ट अदर्स बिफोर कम्युनिकेटिंग। बोलने से पहले किसी तीसरे बंदे से कंसल्ट कर लोगे ना, तो कोई गड़बड़ होगी ना तो वो ठीक करवा देगा, बैरियर खत्म हो जाएगा। एंश्योर प्रॉपर फीडबैक। हाँ बालको समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है ना, तो प्रॉपर फीडबैक लेते रहोगे तो बहुत सारे बैरियर इसकी वजह से खत्म हो जाएंगे। Communicate according to the needs of the receiver. Receiver के अनुसार बातें करोगे तो वो इंटरेस्ट दिखाएगा, इंटरेस्ट दिखाएगा तो बहुत सारे बैरियर्स ऐसे खत्म हो जाएंगे। क्लेरिफाई आइडिया बिफोर कम्युनिकेटिंग, बोलने से पहले आइडिया पहले क्लियर कर लोगे क्या बोलना है, तो बोलते टाइम गड़बड़ नहीं करोगे, बैरियर नहीं होगा। ठीक है जी गाइस, डन। तो बस यही था मेरे भाई, आज हमने क्या किया, आप कवर किया भाई directing का मतलब जाना, directing के चार एलिमेंट्स थे वो देखे, supervision, motivation, communication, leadership, Maslow theory पढ़ी बाल को, इंसेंटिव फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल किए, लीडरशिप उसके स्टाइल्स की, ऑटोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक, लेसेस फेयर, ठीक है जी, कम्युनिकेशन उसके बाद टाइप्स किए गाइस, फॉर्मल इनफॉर्मल, बैरियर्स हमने सारे किए बाल को, semantic, linguistic, organisational, personal and psychological barriers, उसके बाद मेजर्स कर लिए बाल को, जिससे कि हम कम्युनिकेशन को इंप्रूव कर सकते हैं। डन बाल को, डन है क्या? तो इसी के साथ बाल को जोरदार तालियां हो जाए। हमारा जो ये directing चैप्टर था बालको वो भी यहां पर खत्म होता है गाइस, ठीक है जी। So thank you so much बालको, आपका बहुत प्यार मिला, बहुत सपोर्ट मिला, ठीक है जी। एंड बस ऐसे ही मैं आप लोगों की सेवा करता रहूं, ये आशीर्वाद बनाए रखिएगा। मिलते हैं बालको आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। टिल then bye, take care, जय हिंद, जय भारत गाइस, ख्याल रखिए अपना।